Good morning all of you. आज हम आप लोगों को पढ़ाएँगे primary health care. Primary health care में आज हम आप लोगों को पढ़ाएँगे care in communicable disease. Care in communicable disease, संक्रामक बीमारियों में देखभाल किस तरह से हम करते हैं। तो देखिए, संक्रामक बीमारियों से पीड़ित व्यक्ति की देखभाल, care of patient with communicable disease. संक्रामक बीमारियों से पीड़ित व्यक्ति की देखभाल निम्न प्रकार से की जाती है। जो संक्रमण से ग्रसित, संक्रामक बीमारियों से ग्रसित लोग होते हैं, व्यक्ति होते हैं, पेशेंट होते हैं, उनकी देखभाल किस तरह से हम करते हैं। तो देखिए, संक्रामक रोगियों के संपर्क में लोगों को नहीं जाने देना चाहिए। संक्रामक बीमारियों से ग्रसित लोगों के संपर्क में लोगों को, जो व्यक्ति संक्रामक बीमारियों से ग्रसित है उसको, उसके संपर्क में लोगों को, अन्य लोगों को नहीं जाने देना चाहिए। रोगियों के संपर्क में आने के बाद हाथ धोना चाहिए। रोगियों के, पेशेंट के संपर्क में आने के तुरंत बाद हाथ को एंटीसेप्टिक से धोना चाहिए। नेक्स्ट, रोगियों का कमरा वायु संचरित होना चाहिए। पेशेंट का जो कमरा होना चाहिए वह वायु संचरित होना चाहिए, उसमें जो है हवा आती जाती रहे, ऐसा होना चाहिए। रोगियों का कमरा जो है वायु संचरित की देखभाल करते समय अवरोध परिचर्या, जिसे कहते हैं बैरियर नर्सिंग, अवरोध परिचर्या को कहते हैं अंग्रेजी में बैरियर नर्सिंग करनी चाहिए। बिंदुक संक्रमण से बचाने के लिए मास्क, गाउन, ग्लव्स का उपयोग करना चाहिए। बिंदुक संक्रमण से बचाने के लिए जो है मास्क का, गाउन का और ग्लव्स का उपयोग करना चाहिए। नेक्स्ट देखिए, पृथक्करण विधि, आइसोलेशन मेथड। पृथक्करण एक सामान्य सिद्धांत है। पृथक्करण जो है संक्रामक केयर इन कम्युनिकेबल डिजीज से बचने के लिए जो है पृथक्करण एक सामान्य विधि है, सामान्य सिद्धांत है। पृथक्करण की अवधि लग अलग अलग रोगों में अलग अलग होती है। पृथक्करण की जो अवधि होती है वह अलग अलग डिजीज में, अलग अलग प्रॉब्लम में जो है अलग अलग होती है। पृथक्करण का उद्देश्य है कि समुदाय में रोगों के फैलाव को सीमित करना। आइसोलेशन का उद्देश्य होता है कि समुदाय में लोगों का जो है रोगों का जो संक्रामक बीमारी है, रोग है, डिजीज है, उसको जो है सीमित रखना करना। रोगी के उपयोग में लाई गई सभी वस्तुओं को भी संक्रमित कर देना चाहिए। पेशेंट के उपयोग में लाई गई जो वस्तुएँ हैं उसे जो है नष्ट कर देना चाहिए। नेक्स्ट देखिए, उच्च स्तर सुरक्षा उपाय, विश्वव्यापी पूर्व प्रबंध, standard safety measures are universal precautions. क्या है देखिए इसमें फर्स्ट है विज्ञप्तिकरण या अधिसूचना, जिसे कहते हैं नोटिफिकेशन।
संक्रामक, जो संक्रामक बीमारी है, communicable disease है, उसका पता लगते ही स्थानीय अधिकारी को सूचना देना चाहिए। सूचना प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के स्वास्थ्य अधिकारी जो होते हैं, नगर पालिका या निगम के स्वास्थ्य अधिकारी को देना चाहिए। किसे देना चाहिए? कि प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के स्वास्थ्य अधिकारी या नगर पालिका या निगम के स्वास्थ्य अधिकारी को देना चाहिए। जो अधिकारी स्वास्थ्य अधिकारी होते हैं वह जो है बीमारी डिजीज को जो है संक्रामक बीमारी को के प्रसार को रोकने की जो है आवश्यक कार्रवाई करते हैं। नेक्स्ट देखिए सेकंड पृथक्करण आइसोलेशन। पृथक्करण यह एक सामान्य सिद्धांत है जिसे कहते हैं संचारी रोग से पीड़ित रोगियों का जो है पृथक को पृथक करना चाहिए। अस्पताल व घर में भी अलग रखना चाहिए, हॉस्पिटल व घर में भी अलग रखना चाहिए। समुदाय में रोग का फैलाव रोकना चाहिए। समुदाय में जो रोग है, communicable disease है, उसके फैलाव को रोकना चाहिए। थर्ड संगरोध, क्वारंटीन। क्वारंटीन से मतलब है संगरोध का अर्थ होता है किसी संक्रामक रोग के संपर्क में आए व्यक्ति को रोग की उद्भवन जो उद्भव अवस्था होती है कि लंबी अवधि के बराबर अवधि तक पृथक या अवरोधन में रखना, अलग रखना। संगरोध की अवधि चेचक के लिए चौदह दिन है, हैजे में पाँच दिन की है। संगरोध की जो अवधि होती है, जैसे चेचक बीमारी है उसमें चौदह दिन की होती है और हैजे की बीमारी में पाँच दिन की होती है। देखिए फोर है निगरानी, सर्वाइलेंस यानी जो होती है यह बीमारी के नियंत्रण की नई धारण है। जो होती है पेशेंट की जो है तुरंत देखभाल होती है ताकि संक्रमण के स्रोत का पता लगाया जा सके। रोगियों का, पेशेंट का जो है तुरंत ट्रीटमेंट किया जाता है जिससे कि संक्रमण इन्फेक्शन का पता लगाया जा सके। बीमारी के नियंत्रण का जो है उपाय जितना जल्दी हो सके कर सकें। पेशेंट के जो है डिजीज़ का जो है जितना जल्दी हो सके उतना ही जल्दी से उसके नियंत्रण का उपाय हो सके। बीमारी के नियंत्रण का उपाय जितना जल्दी हो सके कर सकें। नेक्स्ट देखिए फाइव है विसंक्रमण, डिसइंफेक्शन। पेशेंट के उपयोग में आई जो वस्तुएँ हैं जैसे कपड़े, बर्तन व अन्य वस्तुओं को जो है विसंक्रमित करना, उन्हें गर्म पानी से धुलना और जो उपयोग में नहीं ला जा सकती वस्तुएँ उन्हें नष्ट कर देना, विसंक्रमित कर देना कर देना। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है प्रतिरक्षण, इम्यूनाइजेशन। संक्रामक रोगों का जो है टीकाकरण करना चाहिए। जो संक्रामक बीमारी है, communicable disease है, उनका ऐसे जो है बीमारियों के बचाव के लिए टीकाकरण कराना चाहिए। उनके प्रतिवर्धक खुराक जो बूस्टर डोज हो, हो उसे देना चाहिए। प्रतिवर्धक खुराक बूस्टर डोज को देना चाहिए। संक्रामक जो संक्रामक बीमारी है उनके संक्रमण के फैलाव को रोकने के लिए प्रतिरक्षण जरूरी होता है।
नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है सेवन, स्वास्थ्य शिक्षा, हेल्थ एजुकेशन। हेल्थ एजुकेशन समुदाय में संक्रमण रोकने, संक्रमण को रोगे, समुदाय में रोगों के संक्रमण को रोकने के लिए जो है लोगों को शिक्षित रहना जरूरी है, शिक्षित करना जरूरी है। उन्हें संक्रमण रोगों से बचाव के बारे में बताना चाहिए। यह संक्रामक रोगों से बचाव के बारे में बताना चाहिए। टीकाकरण के प्रति जागरूक करना चाहिए। सूचना, शिक्षा व संचार के माध्यम से माध्यम से जो जन समुदाय में संक्रामक रोगों के बारे में जो है लोगों को जागरूक करना चाहिए, बचाव करने के उपाय को बताना चाहिए। उन्हें जो है लोगों, समुदाय में रहने वाले लोगों को जो है बच, संक्रामक बीमारियों के बचाव के उपाय को बताना चाहिए। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है स्वास्थ्य कार्यकर्ता ए एन एम की भूमिका व उत्तरदायित्व क्या होता है। देखिए, स्वास्थ्य कार्यकर्ता एन एम की क्या भूमिका होती है संक्रामक बीमारियों की देखरेख। नेक्स्ट देखिए, role and responsibility of health worker ANM, क्या उत्तरदायित्व होता है एएनएम का जो है संक्रामक जो बीमारी है उसकी देखरेख में। तो देखिए इसमें फर्स्ट है संक्रामक रोग की रोकथाम करना, संक्रामक जो रोग है communicable disease है उसकी रोकथाम करना। पेशेंट, नेक्स्ट सेकंड रोगी की देखभाल करना, पेशेंट की जो है केयर करना, उसकी जो है देखभाल करना। नेक्स्ट है रोगी की व्यक्तिगत स्वच्छता का ध्यान रखना। एनएम व हेल्थ वर्कर स्वास्थ्य कार्यकर्ता का कार्य होता है कि वह का कर्तव्य होता है कि रोगी की व्यक्तिगत, उसकी व्यक्तिगत स्वच्छता का ध्यान रखे, उसे जो है साफ सुथरा रखे। रोगी का जो कमरा है वह स्वच्छ व साफ सुथरा, स्वच्छ साफ सुथरा व वायु संचरित होना चाहिए। नेक्स्ट संक्रामक की उपलब्धता व प्रभाव को बताना, लोगों को जो है संक्रामक की उपलब्धता व उसके जो है इफेक्ट को बताना चाहिए। नेक्स्ट सिक्स देखिए, नेक्स्ट है संक्रामक रोगों का प्रसार का कारण व बचाव के उपाय बताना। लोगों को संक्रामक रोगों के जो है प्रसार का कारण, काजेज व उसके जो है बचाव के उपाय बताना कि उसे कैसे कैसे बचा जा सकता है, संक्रामक बीमारियों से कैसे बचा जा सकता है। रोगी रोगी को पर्याप्त आहार देना, जो स्वास्थ्य कार्यकर्ता होते हैं, एएनएम होती हैं, उनका यह कर्तव्य होता है, यह उत्तरदायित्व होता है कि पेशेंट को जो पर्याप्त आहार दें। रोगी के बुखार, नाड़ी, श्वसन, रक्तचाप का रिकॉर्ड रखना। एएनएम का कार्य होता है कि वह पेशेंट के बुखार, नाड़ी, श्वसन, रक्तचाप, ब्लड प्रेशर का जो है रिकॉर्ड रखे। संक्रामक बीमारियों से ग्रसित जो पेशेंट है, जो communicable disease से ग्रसित जो पेशेंट है, संक्रामक रोगी है, उसकी वस्तुओं का जो है विसंक्रमित कर देना चाहिए, विसंक्रमण कर देना चाहिए। उसकी वस्तुओं को जो है गर्म पानी से स्वच्छ धुलना चाहिए, उसे जो है जो वस्तुएँ उपयोग में नहीं ला जा सकती उसे जो है नष्ट कर देना चाहिए।
मास्क, गाउन, दस्तानों का उपयोग करना चाहिए। पेशेंट की देख रेख करते समय उसको जो है मास्क, गाउन व दस्तानों का उपयोग करना चाहिए। पेशेंट को जो है छूने के बाद, उसकी साफ़ सफ़ाई करने के बाद हाथ को जो है एंटीसेप्टिक से जो है धुलना चाहिए।